नमस्कार, मैं हूं रवि कुमार और आप देख रहे हैं Maa AmbeNews. अभी मैं हूं ऐतिहासिक मां भद्रकाली मंदिर के प्रांगण में। आज मैं आपको एक ऐसे व्यक्ति से, एक ऐसे आदमी से मिलाने जा रहा हूं जो माता के प्रति उनका अलग श्रद्धा और विश्वास है। आज जहां लोग अपने घर को सजाने को दूर रहते हैं, इस व्यस्तम समय में अपने घर को समय नहीं दे पाते हैं, वहीं एक ऐसे व्यक्ति है जो माता भद्रकाली और माँ कनुनिया के पीछे वो भक्ति में दीवाने नजर आते हैं। हर वक्त उनके घर के छोटे बड़े फंक्शन में वो माता के प्रांगण में आते हैं और माता की सेवा करते हैं। हम उनसे मिलाएंगे और रूबरू कराएंगे। आज कुछ विशेष ही है यहाँ पे, आज माता भद्रकाली के प्रांगण में उन्होंने अपनी ओर से 101 गेंदा फूल की ए, सुंदरता पौधे को लगाकर आज माँ के ए, प्रांगण को गुलजार करने की कोशिश है उनकी। आइए सीधे उनसे मिलाते हैं और जानते हैं उनसे पूरी बात। अब सीधे रूबरू होते हैं उनसे और जानते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताइएगा।
मेरा नाम जितेंद्र कुमार दांगी हुआ।
आप ये यहाँ आपकी होटल भी है, इसके बारे में हमें जानकारी उसके बारे में।
जितेंद्र होटल maa bhadrakali मंदिर परिसर में मेरा है।
आज आप ऐतिहासिक maa bhadrakali मंदिर में 101 गेंदा का फूल लगा रहे हैं, इसके पीछे सबसे पहले अपना पर्पस बताएं।
देखिए, मेरा शुरू से ही प्लानिंग अभी प्लांटिंग का मेरा रहा है। जहाँ भी किसी तरह का जैसे बेटा का जन्मदिन हो, मतलब किसी तरह का जन्मदिन होता है तो हम मेरा प्लांटिंग का काम रहता है। हम यहाँ लगाए नारियल का पौधा, शम्मी का पौधा लगाए हैं और कपूर का पौधा लगाए हैं और क्या बोलते हैं नाशपाती का लगाए हैं, सेब का लगाए हैं और और दो चार गो ऐसा पौधा लगाए हैं यहाँ पे। और ये ऐसा एकाएक हमारा मन में ख्याल आया कि यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था, तो सोचे गमला यहाँ पे खाली पड़ा हुआ है तो उसमें मिट्टी डलवा देते हैं और हमने गेंदा फूल का उपलब्ध कराया और मैंने लगाने का सोच लिया। मैं आज लगा रहा हूँ यहाँ पे।
आज कुछ विशेष मौके पे आप लगा रहे हैं या बस माँ के प्रांगण को सुंदर करने के लिए बन लगा रहे हैं, इसके बारे में?
मौका तो विशेष होता ही है, लेकिन माँ का प्रांगण सुंदर हो इससे विशेष कुछ हो नहीं सकता है।
एक चीज और आपसे सवाल करना था कि ऐतिहासिक maa bhadrakali मंदिर में आपकी जुड़ाव कुछ अलग ही है, यहाँ से बसी हुई, यहाँ से लगी हुई, इस प्रांगण से जुड़ी हुई कनूनिया माता और maa bhadrakali से एक अलग नाता रहा है आपका। हर वक्त आप विशेष मौके पर या तो ऐसे ही माँ की आराधना में भी आप लीन रहते हैं, इसके बारे में कुछ हमारे दर्शक।
देखिए, शुरू से बचपन मेरा यहीं पे बीता है और मैं चौरानवे से यहाँ पे माँ के दरबार में हूँ। मेरा दुकान भी यहाँ चौरानवे से है और माँ के प्रति मेरा अलग एक लगाव है। यहाँ एक अद्भुत शांति मिलता है और मुझे वो शांति मिला है और माँ से जो मांगे वो मिला हमको। इसलिए माँ के प्रति जहाँ भी हो धर्म का काम पे मैं आगे रहता हूँ। या कनुनिया माई मंदिर हो या maa bhadrakali मंदिर हो और कहीं भी मंदिर में कोई बोलता है हमको कुछ करने के लिए तो मैं जब तक करता नहीं हूँ मुझे नींद नहीं आती है।
यानी कि एक ऐसा भक्त जो माँ की साधना में हर वक्त लीन रहता है, माँ उनको इतनी सुख और शांति और समृद्धि उन्हें प्रदान की है कि माँ के प्रति ये भक्त हर समय उनके आगे सेवा में लीन रहता है। हर वक्त किसी विशेष मौके पर वो पौधे का, प्लांट का यहाँ लगाना उनका, आज ये अपनी ओर से गेंदे का फूल प्रांगण में लगा रहे हैं, माँ के प्रांगण को खूबसूरत कर रहे हैं। ये इनका लगातार इनका ये रहता है कि प्रेरणा देते रहे लोगों को कि पौधे को लगाएं, पेड़ को लगाएं, इससे पर्यावरण तो शुद्ध रहता ही है, माँ का प्रांगण भी खूबसूरत बनते रहता है। ये बहुत ही खूबसूरत और अद्भुत अलौकिक स्थल है जहाँ पे लोग आकर ही वो अपने आप को पुण्य के भागी और तृप्त समझते हैं। माता का दरबार सबसे अनोखा, सबसे अलग और सबसे अजूबा है। आज भारत में आपको बता दें कि माता का मंदिर, ऐतिहासिक maa bhadrakali मंदिर सबसे अलग और सबसे अनूठा है। माँ का प्रतिमा इतनी बड़ी और इतनी सुंदर भारत में आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी। यह ऐतिहासिक maa bhadrakali मंदिर ही है जहाँ आपको माता की प्रतिमा इतनी सुंदर मिलेगी। सहस्त्र शिवलिंगन जो बैठे विराजमान है, 1008 शिवलिंगन विराजमान है यहाँ पे। एक शिव जी के में 1008 शिवा मौजूद है। यहाँ पे आप कनुनिया माता का मंदिर है जिससे बहुत दर्शक नहीं जान पाते हैं। मैं अपने चैनल से उन्हें बताना चाहता हूं कि जिस तरह माता वैष्णो के दर्शन के बाद भैरव दर्शन करना जरूरी होता है, वैसे ही माता भद्रकाली के दर्शन के बाद कनुनिया माता का दर्शन जरूरी होता है। जो भक्त माता भद्रकाली की पूजा करते हैं वो जरूर कनुनिया माता का दर्शन करें, तभी उनका साधना और उनकी पूजा संपन्न होगी। अब उनसे अ, मैं जितेंद्र जी से जानना चाहूंगा, मुझे पता है कि वो कुछ दिनों पहले अ, करीबन कोरोना काल में ही जब सब कुछ थम चुका था, लेकिन उन्होंने अपने हौसले को थमने नहीं दिया, उन्होंने अपने जज्बे को जारी रखा और सोशल मीडिया के थ्रू उन्होंने एक ऐसा मुहिम चलाया कि ऐतिहासिक maa bhadrakali से जुटे हुए वो कनुनिया माता आज खूबसूरती का एक प्रतीक बन गया है। जो मंदिर पूरी तरह से विलुप्त होते जा रहा था, टूट गया था, फूट गया था, आदमी उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे। इन्हीं इन्हीं ने, जितेंद्र जी ने उन पर ध्यान दिया और वो मंदिर भी आज बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अलौकिक और बहुत अद्भुत है। बिना देर करते हुए कनुनिया माता के बारे में भी इनसे जानते हैं। कनुनिया माता के बारे में भी श्रद्धा आपका रहा है। आप कोरोना काल में जब सब कुछ थम चुका था, उस समय आपने एक अलग दिलेरी दिखाकर कनुनिया माता का मंदिर के लिए जो किया, उसके बारे में थोड़े हमारे दर्शकों को बताएं।
जी, तो दुनिया में मंदिर होता क्या था कि maa bhadrakali के मंदिर में नवरात्र होती थी, तो यहाँ पे साज सज्जा होती थी और कनुनिया माँ से हम जब वापस जाते थे हम लोग घर की तरफ, तो कनुनिया माँ का दरबार देखते थे बहुत उदासीन रहता था। तो बहुत दिन बीत गया, मतलब दो चार पाँच साल बीत गया वो, तो हमको बहुत अजीब लगे लगा कि नहीं कुछ यहाँ पे करना चाहिए। तो मैंने सोचा कि किसी से चंदा मांगेंगे तो बहुत तरह का बात होगा, इसलिए मैंने सोशल मीडिया का सहारा लिया, अपने फेसबुक आईडी से अपने सारे को अपना मैसेज किया, इस मंदिर को रंग रोगन के लिए आप लोग सहयोग करें। और लोगों ने, मैं ये गर्व के साथ कहता हूँ कि मुझे सोशल मीडिया से बहुत सहयोग मिला। मैंने वहाँ अस्सी हज़ार रुपये का काम किया, जिसमें मुझे चालीस हज़ार रुपये सोशल मीडिया के द्वारा मिला और मैंने हाल फ़िलहाल में वहाँ पे साउंड का भी व्यवस्था किया और मैं वहाँ पे जनवरी या दिसंबर लास्ट से वहाँ प्रत्येक शनिवार का कीर्तन का या भजन कीर्तन का वहाँ आयोजन हमेशा के लिए रहेगा।
जैसा कि जितेंद्र जी ने बताया कि उनकी श्रद्धा, मैंने पहले भी बताया था आप लोगों को कि माता भद्रकाली और कनूनिया माता से बहुत ज़्यादा ही श्रद्धा उनकी है। जब सब कुछ थम चुका था कोरोना काल में, इन्होंने एक ऐसा दिलेरी दिखाया कि माता की पूरे मंदिर को कायाकल्प कर दिया। उन्होंने अस्सी हजार लगाया, मात्र अस्सी हजार में उन्होंने माता कनूनिया का भी मंदिर को रंग रोगन तथा रिपेयरिंग का काम पूरी तरह से अच्छे से करवाया, जहां भक्त अभी जाते हैं और माता का आशीर्वाद लेते हैं। और ऐतिहासिक maa bhadrakali मंदिर में आने वाले लोग अब कनूनिया माता तक पहुंच रहे हैं और माता का आशीर्वाद और कनूनिया माता का आशीर्वाद ले रहे हैं। हम इनसे कुछ शिव मंदिर के बारे में भी जानना चाहेंगे, क्योंकि सावन में इनका विशेष हर सोमवारी को ये शिव जी तक जाते हैं, जहां एक हजार आठ शिवा मौजूद हैं। एक ही शिवलिंग में एक हजार आठ शिवा हैं। उनके बारे में कुछ इनसे जानते हैं। यहाँ शिव जी जो विराजमान है, एक शिव जी में एक हजार आठ शिवा मौजूद है। सावन में हर वक्त आप उन वहाँ पूजा करने जाते हैं, उसके बारे में बताएं।
शिव का नाम लेने से ही कल्याण होता है, तो उनका विलेख क्या करें। भोलेनाथ का कृपा सब पे है और सब पे रहे, यही मैं भोलेनाथ से कामना करता हूँ। हम पे तो कृपा है ही भोलेनाथ का, और भोलेनाथ पर जल चढ़ाने के बाद अलग एक आनंद अद्भुत मिलता है। वहाँ पे एक लोटा जल चढ़ाने से सारा कल्याण हो जाता है भोलेनाथ का।
यहाँ एक शिव में एक हजार आठ शिव है, इसके बारे में।
एक हज़ार आठ शिवलिंग है, ऐसा शिवलिंग तो कहीं है नहीं। हम लोग तो जहाँ गए आज तक कहीं देखे नहीं। ये तो माता भद्रकाली का प्रांगण है, ये तो एक अद्भुत, मतलब यहाँ पे आने के बाद लोगों को बहुत अद्भुत शांति मिलता है। ऐसा जगह और कहीं हमने देखा ही नहीं।
जैसा कि जितेंद्र जी ने बताया कि ये ऐतिहासिक maa bhadrakali मंदिर जहाँ शिव मौजूद हैं और एक शिव में एक हजार आठ शिवा मौजूद हैं। यह ऐतिहासिक maa bhadrakali कई रहस्यों और अद्भुत अलौकिक कथाओं से भर है। मैं अपने चैनल में इस मंदिर के लिए एक विशेष न्यूज़ बनाऊंगा, लेकिन अभी हम आए हैं जितेंद्र जी से मिलाने, उनसे रूबरू कराने के लिए, उनके बारे में बताने के लिए। उन्होंने आज अपनी दिलेरी से प्राकृतिक को और एक अलग आवाम देने का, मंदिर को एक आवाम देने का कोशिश किया, सुंदरता बढ़ाने का कोशिश किया। ये आज एक सौ एक, अ, गमले में उन्होंने गेंदा का फूल लगाया है। ये धर्म स्थल तीन धर्मों का संगम है। आपको बता दें, बौद्ध, जैन और सनातन, यहाँ पे तीन धर्मों का संगम है।
यहाँ मुहाने नदी है, माता का परिक्रमा किए हुए ये नदी तीनों ओर से माता की ओर से गुजरी हुई ये अलौकिक स्थल। और यहाँ पे ऐसे भक्त होना लाजमी है, माँ जहाँ हो और ऐसे भक्त ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो मैं हूँ रवि कुमार और आप देख रहे हैं maa Ambe News. और जाते जाते मैं यही कहना चाहूंगा कि बस कुछ ही दिनों में आपके साथ मैं लेके आऊंगा इस ऐतिहासिक माँ भद्रकाली मंदिर की पूरी कहानी और रहस्यमय कथा के साथ। तो बने रहें Maa Ambe News में। मैं हूं रवि कुमार और आप देख रहे हैं Maa Ambe News. धन्यवाद।